सर गुड मॉर्निंग जी।
हाँ नमस्कार जी, बताएं।
सर मेरे को ना पैरालाइज हो गया था जी।
कब हुआ था गगन जी?
मेरे को चार महीने हो गए जी।
तो बीपी रहता था क्या आपको?
सर मे, मेरे को चार चार महीने हो गए जी।
नहीं वो तो मैं समझ गया, आपको बीपी की शिकायत रहती थी क्या?
नहीं बीपी शायद नहीं रहती जी।
तो पैरालाइज कैसे मारा, क्यों मारा?
सर दिक्कत नहीं है, पता नहीं मैं, मैं दुकान पे था तो वहीं पे हो गया था।
अच्छा अच्छा, कोई बात नहीं। देखो अब ये पैरालाइज मार जाए
तो अब मेरे बाजू तो काम कर रही है, मेरा हाथ काम नहीं कर रहा
ना, ये भी काम करेगा, क्यों चिंता कर रहे हो? पैरालाइज का तो बहुत ही अच्छा इलाज है, बहुत ही बढ़िया बेस्ट इलाज है। एक तो ये वाली मुद्रा लगा करो, वैसे भी जिसको भी पैरालाइज मारने लगे उसी टाइम ये वाली मुद्रा लगा लो तो पैरालाइज होने की संभावना बहुत कम हो जाती है। ये वायु मुद्रा होती है, ये मैं बता दूं, और ये आप लगा कर रखा करो, इससे बहुत अच्छा आपको राहत मिलेगी। और जिनको भी पैरालाइज मारे उसी टाइम दूध में कम से कम 50 ग्राम तक लहसुन डाल कर, यानी पूरा लहसुन डाल के, दो या लहसुन डाल के उबाल के उसको पिला दो, उससे उसकी नसें खुल जाती है उसी टाइम। क्योंकि हमने जित पैरालाइज के जैसे गांव में हम थे तो पैरालाइज जिसको मारता था उसी टाइम ये लहसुन का दूध पिलाते थे और वो उठ जाता था, उसके हाथ पैर पूरे काम करने लग जाते थे।
अच्छा जी।
अब आपने 5 से 20 ग्राम लहसुन डाल के उबाल के पीना है, उससे आपको बहुत अच्छी राहत मिलेगी। जो हाथ नहीं चलता वो चलने लगेगा, देखना बहुत अच्छा इसमें राहत मिलती है पैरालाइज में। दूसरा आपने क्या करना है, ज़्यादा रोशनी में नहीं रहना, ज़्यादा रोशनी में नहीं रहना, मतलब थोड़ा सा अंधेरा कमरे में हो तो उसमें रहोगे तो बहुत ही अच्छा आपको और लाभ मिलेगा।
अच्छा जी।
ये क्रिया करो, या फिर सूर्य की किरणें लिया करो, सुबह जाकर सूर्य की, सूरज की जब 9-10 बज जाए हा करके किरणें ग्रहण करो। जितनी एज है आपकी उससे डबल, यानी 50 साल तक 100 बार किरणें लेनी होती है कम से कम, उससे आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। और तेल की ही लहसुन के उबाल कर मालिश करवाओ। और इसका एक कोर्स होता है हमारे यहाँ, तो वो हमारे डॉक्टर से बात करवा के मैं आपका भिजवाऊंगा, बहुत अच्छा आपको लाभ मिलेगा। तो पैरालाइज के रोग में तो बहुत ही अच्छे लाभ मिलते हैं।